डिवाइन आज इंडिया के वन अब दे मोस्ट पॉपिलर हिप हॉप पर्सनालिटीज में से एक हैं जिनके गानों के वज़े से एक नया इंडियन रैप कल्चर उभर के आया है दूस्तों इस वीडियो में हम आपको डिवाइन के लाइफ से जुड़ी कुछ ऐसी बाते बताएंगे जो शायद आप ना जानते हो तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ये वीडियो पूड़ा जरूर देखें और लाइक करें डिवाइन का रियर लेम विवियान फर्नांडेस है और उन्होंने अपना नाम डिवाइन टीनेज यूर्स के दौरान रखा था डिवाइन तब रिलीजियस रैप किया करते थे डिवाइन का कहना है कि मेरी ग्रैंड मॉम मुझे रोज सुभर चॉर्च लेकर जाया करती थी और मुझे उस समय डिवोशनल वाइन सुनना और गाना बहुत पसंद था और इसी लिए तब से मैंने अपना स्टेज नाम डिवाइन रख दिया डिवाइन का जन मुंबई के स्लम्स में हुआ था जहां उनके पेरेंट्स के बीच मैरिटल प्रॉब्म्स हुआ करती थी उन्होंने एक इंटर्व्यू में रिवील किया कि उनके फादर अलकोहॉलिक थे जिसकी वज़े से फिनांशिली उनके घर में बहुत प्रॉब्मस होती थी उनके बाद उनकी मॉम ने ही घर की सारे रिस्पॉंसिबिल्टीज संभाली इसी सभी रिस्पॉंसिबिल्टीज के चलते उनकी मॉम को जॉब के लिए वरकिंग वीजा पर मिडलीस्ट शिफ्ट होना पड़ा डिवाइन ने कहा कि उनकी मॉम उन्हें पैसे बीजा करती थी जिसके कारण के फैमली ने स्लम्स में अपना खुद का घर भी खरीदा लेकिंगे फादर ने यह घर भी बेच दिया घर बेचने के बाद पापा ने हम दोनों भाईयों को आधे-आधे पैसे दे दी और फिर हमारी लाइफ से हमेशा के लिए कट आफ हो गए अपनी लाइफ प्रॉब्म्स के चलते डिवाइन को अपनी ग्रान मजल के घर शिफ्ट होना पड़ा जहां उन्होंने हिप हॉप में इंट्रेस्ट देना शुरू कर दिया हुआ यूंकि 2005 में डिवाइन ने अपने दोस्त को एक टी शिर्ट में देखा जिस पर American Hip Hop Artist 50 Cent की तस्वीर थी तो जब डिवाइन ने अपने फ्रेंड से 50 Cent के बारे में पूछा तो उनके फ्रेंड ने 50 Cent, Eminem, Dr. Ray और हर उस आर्टिस्ट के बारे में उन्हें बताया जो उस समय काफी popular हुआ करते थे डिवाइन के दोस्त ने उन्हें इन आर्टिस्ट के गाने की एक MP3 CD भी दी थी डिवाइन ये CD लगबग रोज सुना करते थे और इसी से उनको अपने करियर की inspiration मिली और डिवाइन का rapper बनने का ambition वहीं से शुरू हुआ डिवाइन को हमेशा उनके hip-hop influence के बार में पूछा जाता और उन्होंने कहीं बार Eminem, Tupac, Big Deal जैसे artist का नाम लेते हैं पर उनके favorite हमेशा से नाज रहे हैं जिनकी album Illmatic से डिवाइन बहुती ज़्यादा relate कईया करते थे Nas के songs भी streets और उनके experience के बार में हुआ करते थे जिसे सुनगर डिवाइन में भी अपनी life और गली के बारे में लिखना शुरू कर दिया 2013 में डिवाइन ने अपना पहला गाना Voice of the Streets YouTube पर release किया उन दिनों डिवाइन सिर्फ English में ही rap किया करते थे और इस वीडियो में एक लड़की की कहानी दिखाई जाती है जिसकी mom को एक आदमी गलत तरीके से stare किया करता है और कैसे वो उस आदमी से revenge लेता है डिवाइन के lyrics इस गाने में बहुत real और अपनी life से inspired निजर आते हैं अपने पहले गाने के बाद उन्हें ज्यादा response तो नहीं मिला लेकिन उन्हें realize हो गया कि जिस तरह के गाने वो लिख रहे हैं उस तरह के गाने audience तक नहीं पहुंच पा रहे हैं क्योंकि शायद उन गानों की language English थी उसकी बाद से Divine ने Hindi में rap करना शुरू कर दिया और उन्होंने अपने दूसरे music video ये मेरा Bombay को YouTube पर release किया ये गाना उनके पिछले गाने से कहीं ज्यादा successful रहा और इस गाने को 2014 में Rolling Stones इंडिया ने best music video का award भी दिया 2015 में Divine के career का breakthrough song मेरी गली में आया जिसमें Nazi के साथ collab किया इस गाने की story भी बहुत interesting है जहां life performance के दौरान दोनों ने ये गाना गाया जिसके बाद Sony के एक employee ने उन्हें ये गाना उनके label के साथ launch करने की offer दी Divine के लिए उन दिनों ये बहुत बड़ी बात थी क्योंकि उन दिनों इतने बड़े labels, individual new artist को इस तरह promote नहीं किया करते थे पर Divine का गाना उन्हें इतना पसंद आया कि Sony Music ने उन्हें officially sign कर लिया जिसके बाद उन्होंने solo hits जंगली शहर और फरक भी release किये BBC Network के Fire in the Booth में Divine ने अपने rap से history create कर ली जहां वो पहले ऐसे artist बने जिसने इस show में Hindi में rap किया Fire in the Booth एक ऐसा TV शो है जिसमें सभी emerging artist को बिलाया जाता है और इसी वक्त unknown beats पर artist को rap करना होता है Divine के performance देखकर हर कोई उनकी performance का fan हो गया यह उनकी early success में से एक थी जन्हें देखकर सभी को यकीन हो गया था कि Divine का time अब आ चका है Divine अपने career का सारा credit अपनी mom को देते हैं क्योंकि उन्होंने Divine की education और well-being के लिए काफी sacrifices किये popular होने के बाद उन्होंने अपनी mom को Middle East से वापस बुला लिया और अशौर किया कि अब उन्हें कोई काम नहीं करना पड़े Divine ने एक interview में बताया कि Middle East में काम करते करते निनी mom को इंडिया वापस आना मुश्किल होता था और अब जब मैं खुद काम कर रहा हूं तो मैंने अब decide कर लिया कि अब मैं उन्हें काम नहीं करने दूँगा Divine से जब honey sing के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि जो honey sing करते हैं वो real hip-hop कि आज मैं जो भी हूँ वह सब उन गानों के वज़े से हूँ और मैं अपने रूट्स कभी नहीं बोलूँगा तो चलिए इसके साथ that's a wrap on this video आपको ये वीडियो कैसी लगी वो हमें अपने comments और like के जरिये बताएं और ऐसी ही कुछ और बाते की जानने के लिए हमारी चानल पर बने रहे हैं